नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं Pankaj Thakur from studio CKC आज आपके लिए एक STITCHING STYLE की वीडियो लेके आई हूँ। काफ़ी व्यूअर्स की डिमांड थी कि नई वीडियो आई नहीं है, बड़ी देर हो गई है STITCHING STYLE की। और आज की वीडियो में ना स्पेशली मैं पश्मीने के जो कानी के सूट्स होते हैं उनका कैसे STITCHING STYLE बना सकते हैं हम, जो मेरे आइडियाज़ हैं मैं वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। क्योंकि उसमें क्या होता है कि नेक लाइन बनी होती है, घेरे पे बॉर्डर्स होते हैं, तो थोड़ा समझ नहीं आता कि डिज़ाइनिंग करे तो करे कहाँ। तो मैं आपको अपने आइडियाज़ शेयर करने जा रही हूँ, मज़ा आएगा। बड़े डिफरेंट डिफरेंट यूनिक आइडियाज़ हैं, वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो शुरू करते हैं जल्दी से पश्मीना के कानी के सूट्स की डिज़ाइनिंग। एक ना मैंने ऑरेंज कलर का सूट पहना था वीडियो में। इस सूट की इतनी डिमांड थी, इतनी डिमांड थी कि हमारे एक बार ख़त्म हो गए थे, दोबारा पे हमने दोबारा से फैक्ट्री से ये दोबारा बनवाए थे सारे। और इसका STITCHING STYLE मैं सबसे पहले शुरू कर रही हूँ। नेकलाइन ऐसे बनी हुई थी वीविंग में, घेरे पे बॉर्डर्स थे जी। हमने क्या करा कि सिर्फ स्लीव्स के आगे ना ऐसे कटवर्क की शेप में स्टिचिंग करी इसकी। ये आपको दिख रहा होगा, अंदर की तरफ कपड़ा टर्न कर दिया, जैसे इस शेप में सिलाइयाँ लगा के फिर उसको इन टर्न कर लिया कपड़े को, और अंदर यहाँ पे हेमिंग होगी। ठीक है जी, this is the sleeve style. एक स्टील स्लीव के ऊपर डिजाइनिंग आ गई। नेकलाइन के हम बाउंड पे थे कि हमने यही वाली नेकलाइन देनी है क्योंकि वो शेप बनी होती है। और बैक पे हमने क्या किया, ये बॉर्डर्स आपको एक्स्ट्रा बच ही जाते हैं डिजाइनिंग के बाद। बैक पे सिंपल एक बॉर्डर लगा दिया यहाँ पे। अगर आप इसमें कुछ और ऐड करना चाहते हो, अगर आपको लगता है कि कुछ और एलिमेंट ऐड करो, तो आप यहाँ पे कोई छोटा सा एम्ब्रॉयडरी वाला डिज़ाइन भी बना सकते हो, है ना, दैट इज़ एक्स्ट्रा। और इसकी बॉटम जो बनाई है हमने, स्ट्रेट सलवार बनाई है जी। स्ट्रेट सलवार, जैसे सलवार प्लेन थी तो यहाँ पे रूम था हमें डिज़ाइनिंग के लिए। हमने क्या करा है कि ये भी कटवर्क की शेप में बॉटम पोंचा बनाया, साथ में सिंपल यहाँ चावल टांके के साथ जो कलर था ना ग्रीन बीच में, उसकी लाइनें लगा दी चार चार। और इसकी सलवार भी हमारी थोड़ी डिफरेंट बनती है जी। ये देखो मैं आपको दिखा दूं, this is the style how we make the salwar. इसमें क्या होता है कि बेल्ट जो होती है ना, ये सेंटर में अलग से छोटी सी बेल्ट डालते हैं, बाकी बेल्ट नहीं है, आपको दिख रहा होगा ये एक बॉक्स है बेल्ट का। और यहाँ पे one two three four five pleats यहाँ पे डाल लगाई हैं, फाइव इधर, one two three four five. बाकी यहाँ पे बेल्ट नहीं है, ये स्ट्रेट नीचे तक फैब्रिक जा रहा है। मैं कोशिश कर रही हूँ कि अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँ। देखो ये पूरा स्ट्रेट कपड़ा है, यहाँ पे कोई जॉइंट नहीं है, जैसे बेल्ट का यहाँ जॉइंट होता है, बेल्ट सिर्फ और सिर्फ यहाँ है। बैक पे भी आपको ये प्लेन ही दिख रहा होगा, दिस इज प्लेन फैब्रिक। और बड़ी अच्छी फिट आती है। जो ये जो पोंचा होता है ना, क्या प्रॉब्लम होती है कि पोंचा साइड पे चला जाता है, तो अगर आप इस स्टाइल से सलवार बनाओगे पोंचा आपका बिल्कुल फ्रंट पे ऐसे पैर पे गिरेगा, दिस ये सेंटर यही आएगा। तो इस वजह से ये डिज़ाइनिंग हम ऐसे करते हैं। इसके साथ सिंपल ये स्टॉल थी।
नेक्स्ट आ गया जी मोव सूट, ये भी मैंने रिसेंट वीडियो में डाला था। आप ये सूट परचेज भी कर सकते हो, दीज आर आर सैम्पल्स. इनका 1600 तो प्राइस था सूट्स का, बाकी स्टिचिंग आप व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो। ठीक है जी, आपकी ये सेल के लिए भी हैं अवेलेबल। और ये देखो इसकी स्लीव्स कैसे बनाई हमने, है ना। हमारे पास मतलब जगह कहाँ थी बॉटम की, स्लीव्स की और बैक नेक की, और उसको हमने छोड़ा नहीं, वहाँ पे डिज़ाइनिंग कर दी। ये देखो स्लीव्स, बॉर्डर यूज़ करें जी, ऐसे बॉर्डर यहाँ लगाया और एक साइड पे थोड़ा स्लांट में बॉर्डर लगाया। ये देखो यहाँ पे लूप्स और पोटलीज बनाई हैं, साइडों पे थोड़ा गोल्डन टच वाला फैब्रिक लगाया, बीच में प्लेन। तो थोड़ी सी डिज़ाइनिंग ऐसे करके आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखो, और अंदर ये इंटर्न फैब्रिक करके ना यहाँ पे ये इधर करा है इंटर्न, यहाँ पे हेमिंग कर दी है और यहाँ पे तो सिंपल वो बॉर्डर को ऊपर से अटैच करा हुआ है। शेप देखो कितनी अच्छी आई है और पहना हुआ बड़ा सुंदर लग रहा था। और बैक नेक में भी दिखा देती हूँ। बैक नेक में हमने क्या किया है, थोड़ा सा ये जो सिल्वरिश टच था ना ये, उसका चावल टांके का ऐसे काम कर दिया स्ट्रेट में, और यहाँ पे छोटा सा कट रख दिया। और थोड़ा सा भी एलिमेंट अगर आप ऐड कर दो ना सूट में, वो थोड़ा हट के हो जाता है। अब मैं आपको ट्राउज़र दिखाती हूँ। इसके साथ स्ट्रेट ट्राउज़र बनाई है जी, नीचे बॉर्डर्स लग गए, यहाँ पे चार चार पिंटेक्स, और ये हमारे पास गोटा था सिमिलर मैचिंग, वो हमने पोंचे पे लगा दिया। This is the straight trouser. एक ग्रीन सूट था, ये भी मैंने वीडियो में पहना हुआ है। और इसमें भी देखो पूरे ऑल ओवर बूटियाँ थी, घेरे पे बॉर्डर, नेकलाइन पे भी था, और नेकलाइन को भी हमने यहाँ पे डिज़ाइन कर दिया। ये देखो हमने क्या किया, ये पूरा ऐसी नेकलाइन बनी हुई थी, तो आप किसी भी नेकलाइन ऐसी जो बनी है उसको डिज़ाइन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप प्लेन कपड़ा लगाया हमने कॉलर में और उसके ऊपर ऐसे बोन टाइप ये रेड कलर का फैब्रिक लगा दिया, उसको इंटर्न करा हुआ है, सिल्क फैब्रिक की पाइपिंग की तरह ऐसे शेप दे दी। और राउंड में, राउंड नहीं है, जो भी आपकी नेकलाइन का शेप है उस हिसाब से दे सकते हो। और इसकी जो बैक नेक है वो बनाई है स्ट्रेट की होल। और उसके बाद स्लीव्स का डिज़ाइन आपको बड़ा पसंद आना है, ये मुझे भी बड़ा ही अच्छा लगा था। देखो स्लीव्स ऐसी बनाई है, यहाँ पे बॉर्डर लगा दिया और ये अराउंड फाइव टू सिक्स इंचेस लंबे कफ बनाए हैं और इसके ना अंदर की तरफ हमने ये रेड फैब्रिक लगाया है। तो जब पहनी होती है ना थोड़ा सा रेड झलकता है ना, ये बड़ा अच्छा लगता है। यहाँ पे हेमिंग कर दी इंटर्न करके। और इसकी जो बॉटम है वो भी बड़ी स्मार्ट है जी, इसमें भी साइड पे कट कर दिया बॉटम में, यहाँ पे बॉर्डर्स आगे, स्ट्रेट पैंट है ये, स्ट्रेट ट्राउज़र, और यहाँ पे कट है और जिगजैग लेसेस थी सेम कलर की, वो हमने यहाँ पे दो लाइंस लगा दी। यहाँ पे डबल फैब्रिक है ये देखो, और प्रॉपर आपको साइड कट में ये ऐसे बनाई है पैंट। मुझे ना काफ़ी कंप्लेंट आती है कि स्टिचिंग अच्छे से दिख नहीं रहा तो मैं ऐसे उठा के दिखा रही हूँ। This is the trouser design ये देखो। सिंपल यहाँ पे बॉर्डर है और दो जिगजैग लेसेस है, इसका मैं बैक साइड से भी दिखा देती हूँ। दिस इज़ द बैक यहाँ पे बॉर्डर ऐड किया है, ये देखो ओवरलॉक करा हुआ है सिंपल। और नेक लाइन भी एक बार आपको उठा के दिखा दूँ। This is the neck line अंदर की तरफ़ हमने रेड फैब्रिक लगाया है तो आप भी ऐसे अपने टेलर को बता सकते हो। देखो this is the sleeve designing ऐसी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और शेयर कर सकते हो अपने टेलर्स के साथ। एक मैंने ना ऑफ़ वाइट सूट पहना था वीडियो में, ये भी घेरे पे बॉर्डर बना हुआ था, नेकलाइन पे भी डिज़ाइनिंग थी। घेरे पे मैंने क्या किया, इसमें गोल्डन टच था तो ये लेसेस ऐड कर दी, थोड़ा सा और इसमें लुक आ गई, ऐड हो गया और थोड़ी लेंथ भी बढ़ गई है ना। और फ्रंट एंड बैक दोनों पे ये लेसेस दी हैं जी, बड़ी अच्छी गोल्डन और क्रीम कलर की थी। स्लीव्स हमने सिंपल यहाँ पे कफ की बनाई है ऐसे, ये स्लीव्स हैं जी, उसके कफ अंदर वाली साइड खुल रहे हैं, ऊपर नहीं खुल रहे, अंदर वाली साइड खुल रहे हैं। नेकलाइन पे कुछ नहीं था। बैक पे हमने क्या किया, ये देखो बैक पे लॉन्ग पिनटेक्स डाल के ना ऊपर योक बना दिया इसका छोटा सा। ये बड़ा अच्छा लगता है पहना हुआ सूट। और इसका ना और डिज़ाइन था दुपट्टे पे मेन, वो मैं दिखा रही हूँ आपको। इसकी स्टॉल बड़ी सुंदर है। और ये ट्राउज़र पे भी हमने बॉर्डर्स यूज़ कर लिए, सिंपल, यहाँ पे कोई कट नहीं है, सिंपल रखा है। और जो इसकी स्टॉल थी ना, उसके साथ मैंने ये जैसे दो मीटर होती है ना, तो हमने इसके पल्लू पल्लू पे ऐसे टेसल्स वाली लेसेस लगा दी। ये बड़ी प्यारी लग रही थी। जब आप इस, ऐसी चीज़ें पहनते हो ना, आपको एक अलग सा फील आता है, एक रिचनेस सी इसके साथ लगती है। ये देखो क्रीम कलर की है और साथ में थोड़ा लंबा भी दिखने लग गया। तो ये वाली जो मैं आपको आइडियाज़ दे रही हूँ ना, जो डिज़ाइनिंग बता रही हूँ, ये आप कॉटन कानी के सूट्स पे भी बना सकते हो। कोई भी सूट आपने डिज़ाइन करना है तो सेम डिज़ाइन आप इसको यूज़ कर सकते हो, स्लीव्स का, बैक नेक का, ट्राउज़र का। एक आपको प्रिंटेड पश्मीना का डिज़ाइन दिखा रही हूँ। ये प्रिंट बड़ा ही सुंदर लग रहा था मुझे, बहुत ज़्यादा पसंद था, तो मैंने ना इसका डिज़ाइन भी ऐसे बनाया पूरा मन से। हमने क्या किया, हाई लो बनाया इसका, राउंड घेरा है ऊपर की तरफ ऐसे और नीचे ऐसे डाउनवर्ड्स आ गया ना, सी कट में हो गया। और इसकी नेकलाइन बनाई है जी हमने, ये देखो ऐसे करके, this is the neck line. इस पे ऐसे, ये ब्लैक कलर है, थोड़ा सा मुश्किल होएगा लेकिन I will try my best कि अच्छे से एक्सप्लेन करूँ। ये देखो यहाँ से कटवर्क शुरू हो रहा है, ये इधर से कटवर्क शुरू हो रहा है और नीचे तक यहाँ तक जा रहा है ऐसे, ठीक है। और अंदर जो फैब्रिक लगाया है ना वो प्रिंटेड कपड़ा ही है अंदर, तो दोनों साइड पे ऐसे कटवर्क की शेप में ब्लैक फैब्रिक बॉटम वाला लगाया है, ठीक है। बीच में वही प्रिंट लगा है, मैं ऐसे उठा के दिखा देती हूँ। ये देखो बहुत सुंदर डिज़ाइन है ये भी, और किसी भी सूट पे लगा सकते हो, प्लेन पे है ना, प्रिंट पे। अगर प्लेन सूट है तो आप प्रिंटेड कपड़ा यूज़ करके उसका कटवर्क दे सकते हो। और स्लीव्स पे मैंने क्या किया है, प्लेन वही पश्मीने की बॉटम का कपड़ा साथ में चंपा गोटा ऐड कर दिया, ठीक है जी। बैक नेक बनाया ऐसे, की होल बना दिया बैक नेक पे। ये मैं दिखाती हूँ, this is the key hole. और सबसे पहले जब प्रिंट आया तो मुझे सबसे पहले आइडिया आया था कि मैंने इसके साथ एम्ब्रॉयडर्ड सलवार बनानी है, तो वही वाले फूलों वाला रंग उठा के हमने सलवार बनाई है जी। नीचे कटवर्क की शेप है और साथ में यहाँ पिंटेक्स डाले हैं, one two and three. Pintucks के बीच में फ्लावर्स है, एक फ्लावर यहाँ आ गया, एक यहाँ आ गया, एक यहाँ, तीन तीन फूल है दोनों पोंचों पे। और कटवर्क है साथ में जी पश्मीना में। और ये वाली सलवार जो है इसका भी मैं डिज़ाइन दिखाती हूँ आपको। This is straight salwar, ये सिंपल स्ट्रेट सलवार बनी है। ये इसकी जो कटिंग होती है ना, ट्राउज़र की तरह कटिंग होती है, साइड पे ना ऐसे सिलाई आती है इसकी, लेकिन लुक सलवार वाली होती है। और इसका जो दुपट्टा बनाया है वो हमने डबल शेड में दुपट्टा दिया है इसके साथ। ये रहा दुपट्टा और पल्लू पल्लू पे हमने पीच कलर करा है और ऊपर ब्लैक कलर, और पल्लू पे ये सिंपल फ्लावर वाली लेस लगाई है। बड़ा ही प्यारा कॉम्बिनेशन है, आप सबने पसंद भी बहुत किया ये सूट। तो ये थी जी डिज़ाइनिंग। छोटे छोटे एलिमेंट्स डाल के आप सूट को बहुत सुंदर बना सकते हो। बहुत ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं होती, टू मच डिज़ाइनिंग करके ना वो समझ नहीं आता कि कहाँ नज़र जाए। जब एक ही एलिमेंट हो ना किसी सूट में डिज़ाइन का, तो आ हर किसी का फोकस वहीं जाता है। जैसे स्लीव्स में जो कफ में डिज़ाइनिंग है वो बड़ी प्यारी लगती है, बैक नेक पे भी डिज़ाइनिंग अच्छी लगती है। थोड़ी थोड़ी एम्ब्रॉयडरीज ऐड करो, जैसे सिंपल सूट है कहीं नहीं करना, बैक पे जैसे मैंने बताया कि ऐसे कोई लेस लगा के नीचे एक छोटा सा मोटिफ बना दो, गर्मियों में ऐसे वाले बड़े अच्छे लगते हैं। अगर आप कफ बनाते हो, यहाँ कफ बना के यहाँ पे छोटा सा एक मोटिफ बना सकते हो कफ के ऊपर। तो ये मेरे आइडियाज़ हैं, मेरा टेस्ट है, मैं वही आपके साथ शेयर करती हूँ। आपने भी अपनी डिज़ाइनिंग मेरे साथ शेयर करनी है। Thank you so much for always loving my videos. Thank you.